गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे National Parks के बारे में। National park is a relatively large area of scenic beauty protected and maintain by the government यानी कि एक बड़ा सा एरिया जहाँ की सीनिक ब्यूटी को प्रोटेक्ट किया गया है, वहाँ की सुंदरता को मेंटेन किया गया है और गवर्नमेंट ने इसको मेंटेन किया to preserve the flora and fauna. उस एरिया के फ्लोरा यानी प्लांट्स, फोना मीन्स एनिमल्स को प्रिजर्व बचाने के लिए landscape historic object of the area उस एरिया के कुछ ऐतिहासिक वस्तुएँ जो कि पहले इतिहास में कभी यूज़ हुआ करती थी और जो आज के टाइम पर देखने को नहीं मिलती, हम उन्हें बोलते हैं हिस्टोरिक ऑब्जेक्ट। तो उस एरिया के हिस्टोरिक ऑब्जेक्ट को मेंटेन प्रिजर्व करना and place of scientific interest, कोई ऐसी जगह जहाँ पर साइंटिस्ट को रिसर्च कर पाएँ, तो उस एरिया को भी हम क्या करते हैं, उस जगह को भी हम नेशनल पार्क में प्रिजर्व करते हैं। तो उस एरिया के फ्लोरा फोना, हिस्टोरिक ऑब्जेक्ट्स यानी कि ऐतिहासिक वस्तुएँ, प्लस कोई ऐसा एरिया जहाँ पर साइंटिस्ट रिसर्च कर पाएँ, उस एरिया को हम क्या करते हैं, नेशनल पार्क में प्रिजर्व करते हैं। एक और पर्पज़ क्या है नेशनल पार्क एस्टेब्लिश बनाने का, एक और पर्पज़ है to provide the human recreation and enjoyment. Human के एंजॉयमेंट के लिए हम क्या करते हैं, नेशनल पार्क बनाते हैं, ताकि वहाँ पर जो एनिमल्स प्रेजेंट हैं, प्लांट्स प्रेजेंट हैं, उन्हें देखकर ह्यूमन बींग्स को क्या मिले, एंजॉयमेंट मिले। प्लस जो वहाँ की हिस्टोरिक वस्तुएँ हैं उन्हें देखकर क्या हो कि रिक्रिएट हो हम और इंजॉयमेंट मिले हमें, इंस्पायर हों हम उन चीज़ों से, वस्तुओं से हम इंस्पायर हों। प्लस एजुकेटिव पर्पज़, हमें जो है हमें कुछ पढ़ने को मिले कि इतिहास में जो लोग हैं वो क्या चीज़ यूज़ करते थे, वो कौन सा काम कैसे कैसे करते थे। तो भी क्या होता है कि हम हिस्टोरिक वस्तुओं को देखकर भी उन चीज़ों को स्टडी कर सकते हैं उस चीज़ के बारे में। Basically national park is an area reserve for the conservation of wild life within which such public recreation activity is permitted which is compatible with the primary objective of conservation. कि उस एरिया में कुछ अगर हम कुछ रिक्रिएट करना चाह रहे हैं तो वो एक्टिविटी हमें अलाउड होती है, लेकिन उसका प्राइमरी बेस क्या होता है कि उसका प्रथम उद्देश्य रहेगा कि वहाँ की वाइल्ड लाइफ जो एनिमल्स प्लांट्स हैं वो अफेक्ट ना हो। National parks are large and diverse enough to protect the whole set of ecosystem, यानी कि किसी भी एक एरिया का पूरा इकोसिस्टम, वहाँ के प्लांट्स, वहाँ के एनिमल्स, वहाँ के बर्ड्स, वहाँ के प्लेसेस, वहाँ की बाकी नॉन लिविंग चीज़ें, उन सबको हम किसी एरिया में प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो नेशनल पार्क जो है उस वो काम करने के लिए बहुत ही वाइड एरिया, काफ़ी बड़ा एरिया है ये। The exploitation of natural resource, यानी कि प्राकृतिक संसाधनों का शोषण करना भी ऐसे एरिया में अलाउड नहीं होता। प्रोहिबिटेड इसका मीनिंग क्या होता है, प्रोहिबिटेड मीन्स मना किया हुआ है बिल्कुल। National parks are protected from most of development schemes, यानी यहाँ पर डैम जैसी चीज़ें बनाना भी अलाउड नहीं है ताकि वहाँ की प्राकृतिक ब्यूटी जो है वो मेंटेन रहे। The human activity such as mining, यानी कि खुदाई करना, हंटिंग करना, फिशिंग करना भी अलाउड नहीं होता नेशनल पार्क्स के अंदर। इंडिया के अंदर 80 से ज़्यादा नेशनल पार्क हैं और उनमें से भी सबसे जो मोस्ट ऑफ नेशनल पार्क शुरुआत शुरुआत में क्या थे, वो शुरुआत में थे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। उसके बाद क्या बनाया गया उनको, नेशनल पार्क के फॉर्म में डेवलप किया गया।
आपको टेन नेम गिवन है यहाँ पर, आपको एटलीस्ट फाइव लर्न करने हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तर उत्तराखंड में है, Gir national park Gujarat, Kaziranga national park Assam, Sundarban national park West Bengal, Satpura national park Madhya Pradesh. इसमें से सबसे फ़र्स्ट जो डेवलप हुआ था हमारे इंडिया के अंदर फॉरेस्ट रिजर्व क्या कौन सा था? सतपुरा नेशनल पार्क, जो कहाँ बना था? मध्य प्रदेश में। इसकी फ़र्स्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट चीज़ क्या है कि यहाँ पर क्या मिलता है हमें? रॉक शेल्टर्स और रॉक पेंटिंग देखने को मिलती है, यानी कि पत्थरों से बने हुए घर और पत्थर की बनी हुई पेंटिंग्स प्रेजेंट है यहाँ पर। तो सतपुरा नेशनल पार्क की सबसे मोस्ट अट्रैक्टिव चीज़ क्या है? वहाँ के रॉक शेल्टर्स और रॉक पेंटिंग्स। यहाँ पर लगभग 55 रॉक शेल्टर हमें देखने को मिले। तो इससे हमें क्या पता लगा कि रॉक शेल्टर का वहाँ पर होना हमें क्या दिखाता है कि वहाँ पर किसी टाइम पर जो है एक ह्यूमन लाइफ थी वहाँ पर उस जंगलों के, जंगलों में प्री हिस्टोरिक टाइम में, यानी कि इतिहास में कभी भी ह्यूमन लाइफ प्रेजेंट थी। इसका हमें सबूत कहाँ से मिला? इन रॉक शेल्टर से। और रॉक पेंटिंग हमें क्या दिखाती है? उसके ऊपर पेंटिंग किस चीज़ की बनी हुई है? यहाँ पे मैन है, फिर एनिमल्स है तो फाइट कर रहे हैं, फाइटिंग कर रहे हैं, हंटिंग शिकार कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं, कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, कोई गिटार वगैरह प्ले कर रहे हैं, बजा रहे हैं उस चीज़ को, तो ये इस चीज़ की पेंटिंग बनी हुई है। तो रॉक शेल्टर और rock painting Satpura national park का क्या है, सबसे अट्रैक्टिव चीज़ है वहाँ की, जो टूरिस्ट जो है बाहर से लोग देखने के लिए भी आते हैं। उस नेशनल पार्क में क्या मिलता है हमें? Tiger, gaur, leopard, Indian giant squirrel, sambar, sloth bear, ये सब क्या है, ये सब एनिमल्स के नेम है जो वहाँ देखने को मिलते हैं। Tiger is one of the most many wild life species which are slowly disappearing, यानी कि बहुत स्पीशीज में से एक टाइगर जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट ऐसी स्पीशीज है जो कि हमारे इंडिया से लगातार कम होती जा रही है। तो इसको बचाने के लिए क्या किया गया हमने कि इस नेशनल पार्क में हमने एक, एक छोटा सा एरिया बनाया, किस नाम से? सतपुरा टाइगर रिजर्व के नाम से। जो किसके अंदर आया? वो आया प्रोजेक्ट टाइगर के अंदर। ये प्रोजेक्ट क्या था कि इसके अंदर हमने क्या किया, लगभग 28 प्लेस बनाए इंडिया के अंदर जहाँ पर हमें टाइगर को रिजर्व करना, बचा के रखना है। तो उसमें से एक रिजर्व कहाँ बना? एक रिजर्व बना हमारा सतपुरा नेशनल पार्क के अंदर। और किस नाम से बना वो? सतपुरा टाइगर रिजर्व के नाम से बना। ठीक है, तो प्रोजेक्ट टाइगर क्या था? टाइगर को बचाने के लिए प्रोजेक्ट चलाया गया। उसके अंदर हमने क्या किया, 28 टाइगर रिजर्व को स्पेस प्लेस जगह बनाई इंडिया के अंदर जहाँ पर हमने टाइगर्स को प्रिजर्व किया, बचा के रखा। सतपुरा नेशनल पार्क में क्या था कि कुछ और animals, for example lions, elephants, wild buffaloes, barasingha, ये भी कभी देखने को मिलती थी किसके अंदर? सतपुरा नेशनल पार्क में। लेकिन विद टाइम क्या हुआ कि विद टाइम ये सारे स्पीशीज ऑफ वैनिश भी खत्म हो गई। क्यों? बिकॉज वहाँ पर पीपल जो रहते थे उन्होंने क्या किया, उनकी हंटिंग की, शिकार के एनिमल्स का, और उन सबको मार दिया और इस रिजर्व में वो सुरक्षित नहीं रह पाई, सुरक्षित नहीं रह पाए।
और ऐसा इस उन्होंने क्यों किया? Just for to get the quick money, सिर्फ पैसा पाने के लिए उन्होंने क्या किया, इन एनिमल्स को मार दिया, इनकी स्पीशीज को खत्म कर दिया। कल हम पढ़ेंगे difference between the wildlife sanctuary and national park. आज के लिए बस इतना ही। आपका होमवर्क क्या रहेगा, आप पढ़ोगे about national park, national park होता क्या है। उसके बाद आपको लर्न करना है पाँच नेशनल पार्क के नाम जो हम यहाँ पर टिक किए हुए हैं। उसके बाद आप पढ़ोगे about the Satpura national park, हमारा फर्स्ट फॉरेस्ट रिजर्व था। इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, यहाँ पर क्या क्या मिलते हैं, रॉक पेंटिंग, रॉक शेल्टर मिलते हैं, और एक पढ़ोगे प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में। आज के लिए बस इतना ही, कल हम मिलेंगे एक न्यू टॉपिक के साथ।